वही पुराना नाश्ता खाकर बोर हो गए हैं तो आज की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। तो आज का जो नाश्ता है गेहूँ आटे से बनाया है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता बनके तैयार होता है, बिल्कुल कम समय में बनता है और स्वाद तो ऐसा है जो आपको pizza burger भी भुला दे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक बड़े बाउल में दो cup गेहूँ का आटा लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई cup सूजी। सूजी मिलाने से जो हमारा नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच अब इसमें जीरा डालेंगे और आधा चम्मच सौंफ डालेंगे। सौंफ का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो आप इसको ज़रूर मिलाएं। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच ajwain. अब इस नाश्ते को खस्ता बनाने के लिए हम इसमें दो छोटा चम्मच तेल डालेंगे। आप तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो तेल है वो सारे आटे में अच्छे से मिल जाए। अब सारी चीज़ें मिलाने के बाद हम इसमें टू टेबल स्पून बेसन मिलाएंगे और थोड़ा सा हरा धनिया। अब एक बार और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसका आटा गूँथेंगे तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी मिलाते जाएंगे और इसका एक टाइट सा आटा गूँथ लेंगे। आटा गूँथने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, मतलब इतना सॉफ्ट आटा हमें गूँथना है। और अब हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे ताकि जो सूजी हमने इसमें ऐड की है वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। अब स्टफिंग के लिए हम एक बड़ा बाउल लेंगे और इसमें यहाँ पर थोड़ा सा paneer हम ग्रेट कर लेंगे। तो 100 ग्राम के आसपास मैंने यहाँ पर paneer ग्रेट किया है और अब इसमें हम cheese मिलाएंगे। तो यहाँ पर मैं दो cheese के जो cubes होते हैं वो डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसमें कम ज़्यादा cheese भी कर सकते हैं। cheese तो हम सबको और बच्चों को तो खासकर बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो इस नाश्ते को बच्चे भी बड़े स्वाद से खाएंगे। तो बस ये मैंने cheese ग्रेट कर लिया है और अब हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स मिलाएंगे जिससे ये नाश्ता टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी रहे। तो सबसे पहले मैंने इसमें दो हरी मिर्च डाली है, एक हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे, आधा cup के करीब हम इसमें मटर ऐड करेंगे और आधा cup इसमें corn ऐड करेंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है corn का। और यहाँ पर हम एक cup जितना हरा धनिया डालेंगे, अच्छी मात्रा में हरा धनिया डालेंगे। और अब हम इसमें टेस्ट बढ़ाने के लिए डालेंगे एक चम्मच के करीब seasoning, जो pizza seasoning, इटालियन seasoning आती है तो वो हम डाल सकते हैं। एक चम्मच इसमें chilli flakes ऐड करेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। एक चम्मच इसमें garam masal ऐड करेंगे, मैं यहाँ पर किचन किंग मसाला ऐड कर रही हूँ। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ginger garlic paste. ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। चलिए इन सबको फिर से अच्छे से मिला लेते हैं और ये हमारी स्टफिंग रेडी हो गई है। तो 10 मिनट हो चुके हैं और ये आटा हमारा अच्छे से रेडी हो गया है, यानी जो सूजी इसमें थी वो भी फूल गई है। तो एक बार मैं इसको सेट कर लेती हूँ और ये आटा हमारा रेडी है। अब हम इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, जितना हम बाटी बनाने के लिए या चपाती बनाने के लिए जितना हम लोई लेते हैं उतना पोर्शन हम ले लेंगे और इस तरीके से हाथों से गोल कर लेंगे। और अब इस लोई को हाथों से इस तरीके से हम थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और बीच में थोड़ी सी जगह कर लेंगे, जिससे जो स्टफिंग हमने बनाई है वो हम इसके अंदर रख लें। और अब हम इसमें एक चम्मच के करीब स्टफिंग भर देंगे। अब थोड़ा सा स्टफिंग को हाथों से दबाते हुए ये जो लोई है वो हम पैक कर देंगे इस तरीके से, ताकि ये जो मसाला है वो बाहर ना आए। और हमने इसमें cheese भी डाला है तो इसको अच्छे से ही बंद करना है, नहीं तो ये जैसे पकेगी तो वो cheese बाहर आने लगेगा। तो इस बात का आप ध्यान रखें, इसको अच्छे से पैक करें। और अब इसको इस तरीके से वापस गोल कर लेंगे। इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को रेडी कर लेंगे। तो सारे बॉल्स को रेडी करने के बाद अब यहाँ पर एक अप्पे पैन में हम थोड़ा-थोड़ा तेल डालेंगे और जो बॉल्स हमने बनाई हैं वो इसमें रख कर सेक लेंगे। अब सारी बॉल्स रखने के बाद इनको कवर कर देंगे और बिल्कुल धीमी आंच पर हम इनको सिकने देंगे। तो थोड़ी देर बाद एक बार हम इनको चेक करेंगे और पलट देंगे। तो ये देखिए, ये थोड़ी-थोड़ी एक तरफ से सिकने लगी हैं, तो इन सारे बॉल्स को हम पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। और फ्लेम को आप लो ही रहने दें, वरना ये ऊपर से जल जाएंगे और अंदर की जो स्टफिंग है वो अच्छे से नहीं सिक पाएगी। तो धीमी आंच पर हम इनको सेकेंगे। ये वापस से मैंने इसको ढक दिया है और अब देखिए थोड़ी देर बाद ये सारी बॉल्स हमारी अच्छे से सिक चुकी हैं। बहुत ही अच्छे से ये जो नाश्ता है हमारा सिक चुका है और आप पास से देखिए कितने अच्छे इसमें क्रैक्स आए हैं। इसका मतलब हमारा जो नाश्ता है बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। तो ये खाने के लिए तो बिल्कुल रेडी है, आप चाहें तो इस तरीके से भी इसको खा सकते हैं। और थोड़ा सा और अगर आपको इसका टेस्ट बढ़ाना है तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं घी गरम कर रही हूँ। तो घी गरम हो गया है और अब इन बाटियों को हम इसमें सेक लेंगे। और अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे क्योंकि घी अच्छे से गर्म हो चुका है। बस इसी में ही हम बाटियों को सेक लेंगे। और ये देखिए पलटते हुए मैंने इसको अच्छे से सेक लिया है। कितनी ज़्यादा टेस्टी ये बाटी लग रही है। तो आप इस नाश्ते को ज़रूर बना कर देखें, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये नाश्ता। तो आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इसी तरीके से मज़ेदार रेसिपीज़ मैं आपके साथ शेयर करती रहूं। और एक बाटी मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ कितनी ज़्यादा टेस्टी है, ये देखिए। तो जो cheese हमने इसके अंदर डाला था वो भी अच्छे से मेल्ट हो गया है और सभी को ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। तो आप इसको बनाएं और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चलिए फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करके देखिए।